आज मंगलवार की रात को बहुत सरलतम तरीके से काले मिर्च के कुछ सरल से उपाए आपको अपने घर पर करने हैं यकीन मानिए जीवन में बदलावाएगा क्योंकि आज बहुत दुरलब सयोग हो रहे हैं आज एकादशी भी सुरू हो जाएगी और साथ ही आज जो है गंगा पीछा नहीं छोड़ती तो बड़े सरलतम तरीके से जीवन में सभी कामनाओं की सिद्धी के लिए कुछ सरल छोटे-छोटे से उपाए प्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष रूप से पूरे परिवार को फल देते हैं आज जो है सामाने नहीं है आज की रात्री हो या दिन अपने आप में दूरलब है साल की सबसे बड़ी एकादशी नेरजला एकादशी भी सुरू हो ही जाएगी ऐसे में आप सभी को घर पर ही सबसे पहला उपाए करना है सबसे पहले आप सभी से विनम्र निवेदन है आज बालाजी महराज का दिन है जो महादेव के इग्यारवे रु अपाई है दुरघटना रोग कर्जमुक्ति मांगली दोश और कहीं न कहीं किसी का किया कराया उतारने के लिए मंगलवार और सनिवार के उपाई इस तरह से तकाल फालित होते हैं मंगल ग्रह जब जो है कुंडिली में नीच की वस्था में उग्रा वस्था में होता है तो या बड़े को बहुत अरी गुस्सा आता है रक्त संबंधी रोग होते हैं जोती साकलन करो और साथी कहीं न कहीं वह बच्चा जो है गलत रहा पर भी भटकता है और किसी ना किसी स्वरूप में उसे जो है बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता है तो ऐसे में आप सफलता प्रदान करेगा विबाहा के लिए भी अर्चन को दूर करने वाला होगा तो आपको कोखित्यादी बात दी है किसी ने कुछ कर दिया है बच्चेत पत्ती में दिक्कत हो रही है तो भी उपाए बहुत सरल होगा आप सभी को लेनी है साथ काली मिर्चे ठीक है काली मि पूर्ण ता लीजिएगा बड़े बड़े पूर्ण अवस्था में साथ काली मिर्चे ले लिजिए साम के समय पर घर पर आप सभी को अपने बच्चे के उपर या पती के उपर या अपने उपर साथ बार मनी भद्र महादेव के नाम से मनी भद्र महादेव का नाम लेना है और साथ बार जो है साथ काली मिर्च को उतार कर या तो किसी पवित्र पेड़ जैसे कि पीपल रक्ष के नीचे गुरुजी कहते हैं आपको रख कर आ जाना है या जो है बहते हुए जल नदी इत्यादी में पानी इत्यादी में इसे प्रवाहित कर देना है इन सभी कारे को करत तेवे मडी भद्र महादेव का नाम लेना है इस बात का द्यान रखे तो पहला उपाय आप सभी को यह करना है दूसरा उपाय आप सभी को करना है अपने घर में कलह कलेश दूर करने के लिए रिद्धी सिद्धी नहीं है घर में सुभकार होते ही नहीं है विवा की अर्चन ब्यापार चलता ही नहीं है, पैसों की आवक बरकत होती ही नहीं है, तो आज आप सभी को त्रिसूल बनाना है, कहां पर बनाना है, घर के मुख्य द्वार पर कैसे बनाना है, आप सभी चले जाना है हनमान जी महराज के मंदिर में, वहाँ पर लगाने नहीं है, आपको तेल का या जो भी आपके पास दीपक है चमेली तेडी का तेल या तिली का तेल हनवान जी को खूप प्रेय है तो उन्हें लगा दे गुड़ चना जो भी आपके पास है भोग सरूप से जो है उनके चर्णों में समर्पित कर दे फिर हनवान जी महराज के बाएं पैर का सिंदूर ला देना है अपने कई घर के मुख्यद्वार पर भी देखा होगा घर को नजर लगती है हाई टोक लगती है दूसरों का जो है किया कराया बहुत जल्दी परिवार के सरधश्या पर असर होता है तो सरलसा उपाय आज आपको घर के मुख्यद्वार पर त्रशूल बना देना है इन उपायां को आप गुरुजी की अवाज में सर्च करकर सुन भी सकते हैं, आपको जो है विश्वसनी रखना होगा किसी भी उपाय को करने के लिए निश्ची थी आपको लाब होगा, तो यह उपाया है जो अपने आप में आज घर पर आप सभी को करना है, इसके साथ ही आज रात के समय आपको उपाय करना है कैसे करना है आप सभी को लेना है लॉंग का जूड़ा खिड की दर्वाजे इत्याती बहुत जो है खोल देने है अर्थातपूर्ण रूप से खोल देना है ताकि घर में नकारात्मक्ता का नाशो घर में आपको लगता है आप बाहर प्र पूड और दो लॉंग अर्थात एक जूड़े में लॉंग लेना है ले लिए पूरे घर में इस लॉंग और कपूर को हाथ में लेकर घूम जाना है और निरंतर बालाजी महराज और महादेव का इसमरण और ध्यान आपको करना है ठीक है और साथ ही जैसा मैंने बताया आप आप सभी को अपने घर के मंदिर में इसे स्वाहा कहते हुए और हनमान चालीसा का या तो आप उच्चारण करें अर्थात बोलें या कोई विसेस मंत्र को बोलें या जो है टेप रिकॉर्डर या मोबाइल के माध्यम से भी आप जो है इसे चला देते हैं ना हनमान चालीसा का तो नकारात्मक्ता का नाश हो जाता है और सकारात्मक्ता पूर्ण रूप से घर परिवार पर आजाती है तो यह जो है लौंग और कपूर की धुनी आपको जला लेनी है और पूरे दुकान या घर में इसे गुमा देना है यकीन मानिए आप जीवन में उसी समय से सकारात परिवर्तन देखना आरंब करेंगे इसके साथ ही संपूर्ण सरल उपाय जो घर पर भी आज प्रते एक छोटे बच्चे को लेकर बड़े बच्चे तक करना चाहिए जिससे की पूरे जीवन बदलाव आये और हनमान जी महाराज हमारे आसपास विद्धिमान रहे और घर पर करें ऐसे में आप सभी को क्या करना है एक लाल आसन का चुनाव कर देना है आज की दिन लाल धातु बहुत प्रिये मानी जाती है जो है क्योंकि आज घर के मंदिर में हनमान जी की प्रतीमा फोटो भले हैं मंगलवार का बृत नहीं करते हैं तो भी आप सभी को एक भोटू विराजमान कर लेनी होगी उसके आगे सरसो का तेल हो तो अतियुत्तम है चमेली का तेल हो तो उसका लगातेते हैं या सरसो का जो भी आपके पास है तिली का यह तेल जो है आप प्रजोलीत करें ना होने की स्तिती में घी का दीपक भी प्रजोलीत किया जा सकता है अब उसमें आपको डाल देना है एक लौंग का जूड़ा अब आप सभी सामान्य तोर पर कोई भी सरल सा विसेश मंत्र जो आपको आता हो या सामान्य तोर पर सत्रु विजय, रोग और सभी कस्ट निवारण के लिए इस महामंत्र की एक माला का भी जाप कर सकते हैं मंत्र इस तरह से है ओम नमो भगवते, रुद्र उताराय, सर्व सत्रु संगहराय, सर्व रोग हराय, सर्व वसी करणाय, राम दूताय, स्वाहा इस महामंत्र के जाप से भी आज की दिन बहुत सारे कस्टों का निवारण होता है सत्रु परिशान नहीं करते जिस भी जगे आप जाते हैं विजय पराप्त होती है और रोग निवारण में भी यह उपाय बहुत सहायक होता है तो इस महामंत्र की एक माला का आप जाप कर सकते हैं इससे कम भी कर सकते हैं समय नहीं की स्तिती में 11 एकिस बार यह 11 बार भी इस मंत्र का आप जाप करे निश्चिती आपको लाब मिलेगा अगर किसी अवस्था में मंत्र बोलने में अस्मर्त हैं तो स्रमन कर सकते हैं उससे भी फल मिलेगा साथी आज के दिन हनमान चाले सका अपने घर के छोटे बच्चों से लेकर बड़े बच्चों को कम से कम एक बार तो आज के दिन हनमान चाले सा पढ़नी ही चाहिए इससे अधिक पढ़ सके ना तो अतिसरेश्टी इसे कहा जाता है साथी हलमान जी महराज को जो भी आज भोग लगा रहे हैं ना उनके सामने पानी का लोटा भी जरूर से कर रखें उसे लोटे को आप सभी जो है आरती इत्यादी के बाद आच्मन के रूप में ग्रहन करें पूरे घर में उसका छिड़काव करें निश्चीती घर की नकारात् मक्ता घुलते चली जाएगी तो सरल सा उपाय है जो मैंने आपको बताने का प्रियास किया आज के दिन जो है करने जला एकादशी है आज भी आप दान कर सकते हैं एक घड़ा या पानी इत्यादी का दान करें पसुपक्षियों के लिए कोई ब्यवस्था करें पानी जल इत हैं तो भगवान आपकी सेवा और आपके लिए कुछ ना कुछ ब्यवस्था करेगा मन बहुत चिंतित रहता है किसी ना किसी कारण से दुख ब्यवस्था सही नहीं है पारिवारिक दुख लगे रहते हैं कर्ज लगे रहते हैं दहरे रखे भगवान की चिंतन मनन में अपन कीमती समय निकालें, भगवान ने धर्ती पर भेजा है, तो आपके लिए कुछ ना कुछ सोचा होगा, बहुत अधिक परेशान ना होईए, बहुत अधिक मन को विचलित ना कीजिए, समय है, कुछ दुखा आ रहे हैं, तो भगवान पर छोड़ दीजिए, हन्मान जी महराज, बाला जी महराज, कल्यूग में प्रतिक्ष देउता है, आपके कस्टों का निवारण करें, दुनिया के आगे रोने का कोई अर्थ नहीं है, भगवान के सामने दीप जलाएं, और उनसे अपनी मनोती बोले, मनो कामना बोले, सही वक्त, सही समय, आपके लिए निधारित किय है भगवान जी ने, और वह कस्टों का निवारण जरूर से करें, विश्वास रखें मेरे महादेव और स्रीबाला जी महराज पर इस कल्यूग में वही हैं, जो आपके कस्टों का निवारण कर सकते हैं, आपको अगर देने योग ये बना रखा हैं, आप छमतावान हैं, त उतना आप सभी दान पुनि करने का प्रियास करें, आपको लाव होना निश्चित है, उपयोगी वीडियो रहा हो, तो चैनल को लाइक शेयर और सस्क्राइब जरूर से कीजिएगा, मिलते हैं इसी तरह की रोचक जानकारी के साथ मैंने 5 या 7 वीडियो उपाए आपको बता इन में से कोई एक कीजिएगा, निश्चित हिलाव होगा, जैसरी राधे, हर हर महादेव